हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। और आज की इस वीडियो में हम full elastic loose plazo cutting और स्टिचिंग सीखेंगे। तो ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है, काफ़ी दिन से मेरे पास कमेंट आए थे, मैम हैवी साइज़ में plazo cutting और स्टिचिंग बताइए। तो आज की वीडियो में मैं आपको प्लस साइज़ में लूज़ plazo की कटिंग और स्टिचिंग बताऊंगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए मैंने ढाई मीटर कपड़ा लिया है, ये सेटून का कपड़ा है। तो सबसे पहले देखते हैं हमें इसे खोलना किस तरह से और किस तरह से हम रखेंगे कटिंग के लिए इस कपड़े को। ये देखिए कपड़े की लेंथ है और ये कपड़े की विड्थ है। अब हमें विड्थ में इसे फोल्ड करना है। देखिए इस तरह से, जिस तरह से हम पैंट की कटिंग करते हैं इसी तरह से हमें ये फोल्ड करना है। तो पूरे कपड़े को मैंने इस तरह से फोल्ड कर लिया है। इधर से ये ऊपर वाली साइड है और इससे बंद वाली साइड है। तो सबसे पहले हम स्केल से एक लाइन ऊपर खींच लेंगे, जो कपड़ा ऊंचा नीचा होता है उसे बराबर कर लेंगे। और इसके बाद हम ढाई इंच पर निशान लगाएंगे, क्योंकि इसे हम बना रहे हैं फुल इलास्टिक। तो इलास्टिक के लिए मैंने ढाई इंच पर निशान लगा लिया है। अब स्केल से इस निशान को कर देंगे सीधा। ये काफ़ी हैवी साइज़ की plazo है। अब इसका निशान लगाएंगे लेंथ का। तो लेंथ मुझे इसकी रखनी है उनतालीस इंच। तो उनतालीस में निशान लगा लिया है मैंने। और नीचे फोल्डिंग के लिए मैं ले लूँगी दो इंच। ज़्यादा चौड़ा फोल्ड नहीं करेंगे, पतला ही फोल्ड करेंगे हम। अगर ज़्यादा चौड़ा फोल्ड करना है तो आप दो की जगह ढाई इंच ले। अभी निशानों को हम इस तरह से कर लेंगे सीधा। तो देखिए लेंथ का निशान हमारा लग गया है, ऊपर इलास्टिक के लिए भी लग गया है। अब एक निशान और लगाएंगे यहाँ से हम करीब एक इंच पर। देखिए ये एक इंच पर निशान लगा लिया हमने। अब इन निशानों को हम कर देंगे स्केल से सीधा। ये बंद वाली साइड से निशान लगा रही हूँ मैं, ये देखिए इस तरह से। ये देखिए, और अब निशान लगाएंगे अपनी हम वेस्ट का। तो इसमें हमें सिर्फ हिप के नाप की ज़रूरत पड़ेगी, वेस्ट का नाप हमें नहीं लेना है इसमें, सिर्फ हमें हिप का नाप पता होना चाहिए। तो जो मेरे साइज़ में हिप साइज़ है वो है फोर्टी सिक्स इंच। अब देखिए फोर्टी सिक्स इंच को हम डिवाइड करेंगे फोर से तो आएगा साढ़े ग्यारह इंच। अब साढ़े ग्यारह में हमें ढाई इंच प्लस करना है तो हो जाएगा टोटल चौदह इंच। तो वेस्ट हमारी निकली चौदह इंच। तो आपको भी ऐसे ही करना है, जो भी आपका हिप साइज़ है उसको डिवाइड करिए फोर से और उसमें ढाई इंच प्लस कर दीजिए। अगर आपका हिप साइज़ ये फोर्टी सिक्स इंच का बना रही हूँ मैं, अगर आपका हिप साइज़ चार पचास है या फिर उससे ऊपर है तब भी आप ढाई इंच प्लस करिए, बिल्कुल परफेक्ट बैठेगा। ऐसा नहीं है कि आपका हिप साइज़ ज़्यादा है, पचास है या फिर उससे ऊपर है तो आप तीन इंच प्लस कर देंगे। अगर आप ऐसे करेंगे तो आपका आसन भी बड़ा हो जाएगा। तो आपको ढाई इंच ही प्लस करना है। अब जितना हमारा ऊपर निकला है वेस्ट उतना ही हमें आसन रखना है। तो मेरा चौदह इंच निकला था वेस्ट, तो चौदह इंच पे मैं निशान लगा लूँगी आसन के लिए। तो आसन भी आपको बिल्कुल बराबर ही रखना है। ये पैंट की कटिंग से थोड़ा डिफरेंट है। ये देखिए ये मैंने चौदह इंच पे इस तरह से निशान लगा लिया और एक बॉक्स बना दिया है।
आपको जितना आपका वेस्ट निकलता है उतना ही आपको आसन रखना है सेम। और अब देखिए इसके बाद हम निशान लगाएंगे आगे। तो आसन की गोलाई के लिए निशान लगाऊंगी मैं तीन इंच पे। अगर आपका हिप साइज़ चालीस से कम है या चालीस है तो आप ये ढाई इंच पे लगाएं, मगर ये हैवी साइज़ है तो इसमें मैं ये तीन इंच का निशान लगा रही हूँ। और देखिए अब इसे हम पूरा नापेंगे कितना है टोटल हमारा ये। देखिए चौदह इंच हमारी वेस्ट थी और तीन इंच हमने इसमें आगे आसन की गोलाई के लिए लिया है, तो टोटल हो गई सत्रह इंच। इसे पूरा नाप कर देखिए, ये देखिए अब इसका हम हाफ करेंगे तो सत्रह का आधा करना है हमें, तो होगा हमारा तो साढ़े आठ इंच पर हम निशान लगा लेंगे। सत्रह का आधा करना है हमें। देखिए इस तरह से हम एट पॉइंट फाइव इंच पर सारे में देखिए इस तरह से निशान लगा लेंगे। अभी निशानों को स्केल से कर देंगे हम सीधा। ये देखिए, देखिए हमने निशानों को सीधा कर दिया है। अब इस पर निशान लगाएंगे अपने बॉटम का। तो मुझे इसका बॉटम रखना है चौदह इंच। तो चौदह का हमें लाइन के दोनों तरफ आधा आधा रखना है, तो सात सात इंच पे मैं निशान लगा लूँगी। अगर आपको बॉटम और भी लूज़ रखना है तो जितना आपकी मर्जी उतना लूज़ रख सकते हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये देखिए जितना भी आप कपड़े का अर्ज है उतना उसके हिसाब से आप अपना बॉटम नीचे रख सकते हैं खुला। आप देखिए स्केल लेंगे और इस तरह से हम शेप देंगे और दूसरी तरफ भी हम इस तरह शेप देंगे। अब एक शेप हम और देंगे ऊपर की तरफ से। ये देखिए ये हमने जो एक इंच का गैप लिया था वो इसीलिए लिया था ताकि हमारी अच्छे शेप आ जाइए। इस तरह से मुझे हल्की सी ऊपर से शेप देनी है। ये देखिए और अब देखिए आसन की गोलाई देंगे हम। सॉरी मैं पहले भूल गई थी गोलाई डालना। ये डेढ़ इंच पे हमने आसन की गोलाई दी है। तो फ्रंट पार्ट की हमारी मार्किंग हो चुकी है। अब इसे हम कट कर लेंगे और इसके बाद हम बैक पार्ट कट करेंगे। इसमें हमने कोई मार्जिन नहीं लिया है सिलाई के लिए, साइड से जो भी मार्जिन लेंगे हम बैक पार्ट में लेंगे। तो देखिए बैक पार्ट के लिए कपड़ा जो बचा हुआ था उसे मैंने इस तरह से रख लिया है और ऊपर से एक लाइन खींच के कपड़े को बराबर कर लिया है। और इसके बाद निशान लगाएंगे हम डेढ़ इंच पर और स्केल से कर लेंगे सीधा। बैक पार्ट हमारा ऊपर की तरफ से डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रहेगा। और इसके बाद जो हमने फ्रंट पार्ट कट किया था उसे इसके ऊपर अच्छे से सेट करेंगे हम। ये देखिए इस तरह अच्छे से सेट कर लिया हमने।
अब देखिए जो ये वाला पॉइंट है आसन की गोलाई का, और ऊपर से निशान लगाया तीन इंच पर, और इसे हम देखिए इस तरह से मिला देंगे, क्योंकि गोलाई के लिए भी हमने तीन इंच लिया था, ऊपर से भी हमने तीन इंच लिया है, और आगे भी हम तीन इंच ही बढ़ाएंगे। ये देखिए ये साइड से हमने तीन तीन इंच एक्स्ट्रा लिया है। यहाँ से हम दो इंच लेंगे, पूरा नीचे तक दो दो इंच लेंगे हम। ऊपर से हमने तीन इंच लिया, ध्यान रखें इस चीज़ का क्योंकि हैवी साइज़ है तो ऊपर से हमने तीन इंच लिया है एक्स्ट्रा, साइड से हमने दो इंच लिया है। तो ये हमारा मार्जिन हो जाएगा। अब देखिए जो ऊपर से हमने डेढ़ इंच पर निशान लगाया था उसे हम देखिए स्केल से इस तरह से तिरछा मिला देंगे, क्योंकि बैक पार्ट हमारा डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रहेगा आसन की तरफ से, जिससे कि हमें बैठने में प्रॉब्लम ना हो और plazo हमारा नीचे की तरफ ना खींचे। ये देखिए अब इसे हम कट कर लेंगे। तो ये हमारा फ्रंट पार्ट है और ये हमारा बैक पार्ट है। और अब इसमें निशान लगाएंगे पॉकेट के लिए, तो जो हमने ढाई इंच पर निशान लगाया था इलास्टिक के लिए, उससे हम नीचे एक इंच पर निशान लगाएंगे और इसके बाद हम छः इंच पर निशान लगाएंगे पॉकेट के लिए। ये देखिए अब यहाँ कट लगा लेंगे छोटे छोटे हम, जो निशान लगाए हमने। ये देखिए कट लगा लेंगे हम इस तरह से। तो बैक और फ्रंट पार्ट दोनों हमारे कट हो चुके हैं। अब इसकी पॉकेट कट कर लेते हैं। तो देखिए पॉकेट के लिए कपड़ा मेरे पास काफ़ी कम बचा है क्योंकि हैवी साइज़ था। ये देखिए इस तरह से दो पीस है, इसमें हमें जॉइंट लगाना पड़ेगा बाद में। ये देखिए इसकी लेंथ मैंने ली है चौदह इंच, ऊपर से छः इंच लिया है, नीचे साढ़े छः, और ये डेढ़ इंच पे निशान लगा के गोलाई कर लिया है। देखिए पॉकेट हमारी कट हो चुकी है। अब इसको सिलना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इसके आसन जॉइंट करेंगे। तो बैक और फ्रंट दोनों के हम अलग अलग आसन जॉइंट कर लेंगे। तो देखिए आसन हमने जॉइंट कर लिए, देखिए खुल के हमारा इस तरह से आएगा। और अब इसकी हम पॉकेट लगाएंगे, तो राइट साइड पॉकेट लगाएंगे हम। तो पॉकेट लगाने के लिए देखिए मैंने कट लगाए हुए थे, ये देखिए इस तरह से। ये देखिए एक कट हमारा ऊपर ढाई इंच पे था, उससे नीचे हमने एक इंच पे लगाया और फिर सिक्स इंच पे। अब देखिए हमें ये इस तरह से निशान लगाना है। उल्टी तरफ से हमने देखिए इस तरह से निशान लगा लिया एक। इसे करेंगे सीधा। और देखिए पॉकेट है, इस पर हमने जॉइंट लगा लिया पॉकेट पे। और ये पैंट की भी राइट साइड है और पॉकेट को भी हमें इस तरह से सीधा रखना है। और जो ऊपर हमने ढाई इंच पर निशान लगाया था वहाँ से बिल्कुल टच करते हुए पॉकेट को रखना है हमें। ये देखिए इस तरह से एक पिन लगा लेते हैं।
काफ़ी सारी वीडियो मैंने पहले अपलोड की हुई है पॉकेट लगाने की, पूरे डिटेल में अगर आपको देखना है तो। ये देखिए पिन लगा ली हमने। अब उल्टी साइड से जो हमने निशान लगाया था उस पर हम सिलाई लगा लेंगे।
ये देखिए सिलाई लगा ली, देखिए इस तरह से।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने सिलाई लगा ली है निशान पर।
पॉकेट अब यहाँ हम कट लगा लेंगे कोने पे,
अब यहाँ हम इस तरह से कोने पर दो कट लगा देंगे। ये देखिए सिर्फ दो ही कट लगाने हैं कोने पे आपको। ये देखिए इस तरह से अब कट लगा के देखिए जो हमारी पॉकेट है इसे हम उल्टी तरफ पलट लेंगे। ये देखिए इस तरह से पलट लेंगे। आप चाहे तो अच्छे से प्रेस भी लगा सकते हैं इस पर, और अच्छे से कोने निकाल कर इस पर हमें सिलाई लगानी है। तो बिल्कुल किनारे पर सिलाई नहीं लगाएंगे, थोड़ा गैप करते हुए हम सिलाई लगाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने सिलाई भी लगा ली है पॉकेट पे। ये देखिए पॉकेट को इस तरह से करेंगे हम और इसे इस तरह से फोल्ड करके ये देखिए अब पॉकेट को स्टिच करेंगे नीचे से हम। तो यहाँ से हम ढाई इंच खुला छोड़ेंगे पॉकेट को, ये देखिए इस तरह से, और नीचे से हम इसे सिलाई करेंगे इस पर। ये देखिए यहाँ से हमें सिलाई करना है, ऊपर ढाई इंच हमें खुला छोड़ना है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने सिलाई लगा ली है और इस पॉकेट को करेंगे हम सीधा। ये देखिए हल्का सा कोने पे कट लगा लेंगे और पॉकेट को इस तरह सीधा कर लेंगे। जो जो भी सिलाई है हमारी वो अंदर आ जाएगी। देखिए
फिर अंदर तरफ हम इस तरह से उल्टा कर देंगे।
पॉकेट को देखिए इस तरह से कर लेंगे पीछे की तरफ। तो ये हमारी पॉकेट देखिए अटैच हो चुकी है।
तो सीधी तरफ से हमारी पॉकेट देखिए कुछ इस तरह से आ जाएगी, देखिए यहाँ से इस तरह से।
ये देखिए इस तरह से मैं दिखाती हूँ आपको उल्टी तरफ से।
और उल्टी तरफ से मैं दिखाती हूँ आपको।
तो उल्टी तरफ से पॉकेट हमारी कुछ इस तरह से आएगी। तो देखिए एक पिन तो हम ऊपर लगा लेंगे और एक पिन जो हमने ढाई इंच खुला छोड़ा था, ये देखिए यहाँ से यहाँ पर भी हम पिन लगा लेंगे। तो देखिए ऊपर से तो हम जब हम ऊपर नेफा फोल्ड करेंगे उसमें आ जाएगी पॉकेट, और जो हमने साइड से खुला छोड़ा है जो हम साइड जॉइंट करेंगे उसके साथ आ जाएगी। और अब इसका जो बैक पार्ट है उसे हम जॉइंट करेंगे। तो दोनों साइडों से हमें सिलना है ये, और पॉकेट की तरफ से आपको थोड़ा ध्यान से सिलना है, पॉकेट बंद नहीं होनी चाहिए आपकी। ये देखिए, और सिलना नीचे से स्टार्ट करना है आपको, ऊपर से नहीं। अब दोनों साइड से सिल लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, साइड सिल दी है हमने। मैं दिखाती हूँ सीधा करके आपको। तो देखिए सीधे करने के बाद हमारी इस तरह से आएगा। देखिए plazo, ये पॉकेट है हमारी। और अब इसका हम नेफा फोल्ड करेंगे। तो नेफे फोल्डिंग के लिए मैंने ढाई इंच लिया था एक्स्ट्रा। ये देखिए निशान भी है हमारा। अब इसी निशान पर हमें ये फोल्ड करना है पूरा, और थोड़ा सा खुला छोड़ देंगे हम इलास्टिक डालने के लिए। ये देखिए इस तरह से। तो नेफा हमने फोल्ड कर लिया, थोड़ा सा हमने देखिए खुला छोड़ा है। अब इसमें डालेंगे हम इलास्टिक। इलास्टिक मैंने लिए जितनी भी वेस्ट है उससे छः इंच मैंने कम लिए। तो आपकी जो भी वेस्ट है उससे पाँच या छः इंच आप कम ले इलास्टिक। अब इसे हम डाल लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये इलास्टिक भी डाल ली हमने और एक सिलाई हमने खींच के लगा ली है इसमें। तो ऊपर से हमारा रेडी हो चुका है। अब इसे हम नीचे से फोल्ड करेंगे।
देखिए जितना हमने फोल्डिंग के लिया था उतना ही हम इसे फोल्ड करेंगे। तो मैंने कम ही लिया था इसलिए पतला ही फोल्ड करूँगी मैं। अब दोनों बॉटम हम फोल्ड कर लेंगे। तो देखिए फोल्ड भी कर लिया है हमने। अब इसकी हम बीच वाली सिलाई लगाएंगे तो निशान लगा लेंगे जितना हमें बॉटम रखना है इसका। तो मुझे इसका बॉटम रखना है चौदह इंच, तो चौदह पर निशान लगा लेंगे। देखिए, और यहाँ से भी आपको सिलना नीचे से स्टार्ट करना है। देखिए इस तरह से निशान लगा लेंगे हम दोनों साइडों से। यहाँ से भी देखिए, अब जो भी निशान लगाए उसी निशान पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने सिलाई लगा ली है। मैं दिखाती हूँ सीधा करके। पूरा plazo हमारा कंप्लीट हो चुका है। ये देखिए बहुत ही कंफर्टेबल रहता है पहनने के बाद ये, कोई इसमें दिक्कत नहीं आती है, ना भी आपको उठने में दिक्कत होगी, ना बैठने में होगी, और ना ही आसन में खिंचाव आएगा। बहुत ही कंफर्टेबल plazo बनता है ये। आपका चाहे कितना भी हैवी साइज़ है, आप इसी तरह से कटिंग करिए, बनाकर देखिए, बहुत अच्छा बनेगा। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें इस तरह plazo बनाकर, जिनका भी हैवी साइज़ है, बनाकर देखिए और मुझे कमेंट में बताएं कैसा बना आपका। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करें, वहाँ पर भी मैं अपने नए नए डिज़ाइन की शॉर्ट वीडियो डालती रहती हूँ।